आपके घर के आसपास जो लोग रहते हैं वो आपके पडोसी है हमारे प्यारे नबी सललाहु अलेहिवसलम ने हमसायों के हक अदा करने का हुक्म फर्माया हमसायों के हक ये हैं आप उनका अदब करें कोई हमसाया बिमार हो जाए तो उसका हाल पूछने के लिए जाएं खुशी के मोके पर उसे मुबारक बात दें कोई गम का मोका आ जाए तो उनके हाँ जाएं उनसे हम दर्दी का इजहार करें आडियो स्पीकर्स इतनी उन्ची आवास से ना सुनें के उन्हें तकलीफ हो परोसी बच्चों को नेकी के कामों की तरफ देहान दिलाएं वो कोई बुरा काम करें तो आप उन्हें बताएं कि ये काम बुरा है कोई अच्छा सालन पके तो परोसी को भी भिजवाएं खास तोर पर घरी परोसी का ख्यार रखें खाने के इलावा कोई फल या कोई मीठी चीज़ भी भिजवा सकते हैं परोसीों से कोई घुलती हो जाएं या वो आप से कोई जियाती कर बैठें तो उन्हें मुआफ कर दें और उस बात को अपने आप तक महदूर रखें दूसरों को ना बता दें पिरें आप किसी परोसी से कोई जियाती कर बैठें तो फोरण उस से मुआफ़ी माँग ले और आइदा ना करने का पुखता अजम करे तो साथियो अगर आपने पिछले लेसन नहीं सुने तो सुन लीजिए अल्ला हाफीज